हलो दोस्तों नमस्टकार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टार्गेड गवर्मेंट पोश्ट में दोस्तों यूपी बीर्ड प्रवेस परिच्छा से जुड़ी हर जानकारी और आपको समय से मिल पाएं दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है आप इस तक सूचना 10 जुलाई कि आप सभी लोगों के लिए मतलब कितने जिलों में आपकी परिच्छा होगी और कितनी पालियों में आपकी परिच्छा होगी ठीक है अब यहां पर जो आपको अपडेट मिल रही है यह authentic news है अच्छा 9 अगस्त जो डेट मिकल के आई है क्या इस डेट पर यह आ परिच्छा होने वाली जैसा कि हमने आपको पहले बताया हुआ था कि आपकी जो परिच्छा है वो पहले यहीं 2019 में अठारे में उससे पहले दो पालियों में ही होती थी यानि 50-50 परस्ट रहते हैं पहले पालियों में आपके 50-50 सब्जेक्ट के कोश्चन रहते थे मतलब Total question की बात करे तो 100 और दूसरी पालीयों में आपके जीके के और 50 हिंदे के कोश्चन रहते थे जिस होते हैं आप साइंस कॉमर्ट आर्ट या फिर एग्रिकल्चार वर्कवर्क से तो दोस्तो देखेंगे अप्डेट क्या है देखें अप्डेट ये निकल के सामने आई है कि बीर्ड परवेस परिच्छा के लिए प्रदेश में 19 नोडल केंद्र होंगे और इन नोडल केंद्र से बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाली है तो लखनों द्वारा आई देखें अप्डेट आ जाएगी प्रवेस परिच्छा समन्वेक प्रोफेसर अमिता बाचपी ने बताया कि प्रवेस परिच्छा 9 अगस्तर विवार को दो पालियों में निर्दारित की जाएगी यानि कोई बदलाओ नहीं किया गया है दो पालियों में ही आपकी परिच्छा होगी और प्रवेस परिच्छा प्रदेश के 73 जिलों में आयूजित की जाएगी। इससे पहले बोला गया था कि 50 जिलों में आयूजित की जाएगी। 31,904 ठीक है यह आपके टोटल परिक्षारती हैं इस बार किसी भी प्राइवेट पॉलेज विद्याले परिक्षा केंद्र नहीं बनाई जाएंगे तो यह थी आज की अपडेट और यह रेगुलर में आपको अपडेट दे रहा हूं जो भी ऑथेंटिक निउस आती है तो आप आपको लगता है कि हम आपके लिए पहनत कर रहे हैं तो भाई वीडियो को लाइक और शिर्ट जिरूर किया करें दिल से जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिल पाए और हम आपके लिए इसी प्रकार से अपडेट देते रहे हैं धन्यमाद जुणने के लिए आपका दिन शोग झाल